C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा-6 की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय-3, Sankhayon ke sath khelna, पृष्ठ 48। 3.1 भूमिका। रमेश के पास 6 कंचे यानी कांच की गोलियाँ हैं। वह इन्हें पंक्तियों में इस प्रकार व्यवस्थित करना चाहता है कि प्रत्येक पंक्ति में कंचों की संख्या समान हो। वह उन्हें निम्न विधियों से व्यवस्थित करता है और कंचों की कुल संख्या परिकलित करता है। 1. प्रत्येक पंक्ति में एक कंचा। पंक्तियों की संख्या बराबर 6, कंचों की कुल संख्या बराबर एक गुणा छह बराबर छह। 2. प्रत्येक पंक्ति में 2 कंचे, पंक्तियों की संख्या बराबर 3, कंचों की कुल संख्या बराबर दो गुणा तीन बराबर छह। 3. प्रत्येक पंक्ति में 3 कंचे, पंक्तियों की संख्या बराबर 2, कंचों की कुल संख्या बराबर तीन गुणा दो बराबर छह। पृष्ठ 49। 4. वह कोई ऐसी व्यवस्था नहीं सोच सका जिसमें प्रत्येक पंक्ति में 4 कंचे अथवा 5 कंचे हों, इसलिए अब केवल एक व्यवस्था बची जिसमें एक पंक्ति में सभी 6 कंचों को रख दिया जाए। पंक्तियों की संख्या बराबर 1, कंचों की कुल संख्या बराबर छह गुणा एक बराबर छह। इन परिकलनों में रमेश यह देखता है कि 6 को विभिन्न प्रकार यानी विधियों से दो संख्याओं के गुणनफलों के रूप में लिखा जा सकता है, जैसा कि नीचे दिखाया गया है। 6 बराबर एक गुणा छह, छह बराबर दो गुणा तीन, छह बराबर तीन गुणा दो, छह बराबर छह गुणा एक। छह बराबर दो गुणा तीन से यह कहा जा सकता है कि 2 और 3 संख्या 6 को पूरी पूरी यानी एग्जैक्टली विभाजित करती हैं, अर्थात 2 और 3 संख्या 6 के पूरे पूरे विभाजक या भाजक यानी डिवाइजर्स हैं। अन्य गुणनफल 6 बराबर एक गुणा छह से 6 के अन्य विभाजक 1 और 6 प्राप्त होते हैं। इस प्रकार 1, 2, 3 और 6 संख्या 6 के विभाजक हैं। ये 6 के Gunankhand यानी फैक्टर्स कहलाते हैं। 18 कंचों को पंक्तियों में व्यवस्थित करने का प्रयत्न कीजिए और 18 के Gunankhand ज्ञात कीजिए। 3.2 Gunankhand और Gunaj.
मैरी वे संख्याएँ ज्ञात करना चाहती है जो चार को पूरी पूरी विभाजित करती हैं। वह चार को चार से कम या उसके बराबर की संख्याओं से इस प्रकार विभाजित करती यानी भाग देती है। चार भाग एक। भागफल चार है, शेष फल या शेष शून्य है। चार बराबर एक गुणा चार। चार भाग दो। भागफल दो है, शेष शून्य है। चार बराबर दो गुणा दो। चार भाग तीन। भागफल एक है, शेष एक है। चार भाग चार। भागफल एक है, शेष शून्य है। चार बराबर चार गुणा एक। वह पाती है कि संख्या चार को निम्न रूप में लिखा जा सकता है। चार बराबर एक गुणा चार, चार बराबर दो गुणा दो, चार बराबर चार गुणा एक। वह ज्ञात करती है कि एक, दो और चार संख्या चार के पूरे पूरे विभाजक हैं। ये संख्याएँ चार के Gunankhand कहलाती हैं। पृष्ठ पचास। किसी संख्या का Gunankhand उसका एक पूरा पूरा यानी एग्जैक्ट विभाजक यानी डिवाइजर होता है। ध्यान दीजिए कि चार का प्रत्येक Gunankhand चार से कम या उसके बराबर है। खेल एक। यह खेल दो व्यक्तियों, मान लीजिए ए और बी द्वारा खेला जा सकता है। यह खेल Gunankhand ज्ञात करने के बारे में है। इसके लिए 50 कार्डों की आवश्यकता है, जिन पर एक से 50 तक की संख्याएँ अंकित हैं। एक मेज पर इन कार्डों को नीचे दर्शाए अनुसार व्यवस्थित कीजिए। यहाँ एक से 50 तक के कार्ड व्यवस्थित किए गए हैं। चरण ए, निर्णय लीजिए कि पहले कौन खेलेगा, ए या बी। बी, मान लीजिए ए पहले खेलता है। वह मेज से एक कार्ड उठाता है और अपने निकट रख लेता है। मान लीजिए इस कार्ड पर 28 लिखा है। सी, खिलाड़ी बी अब वे सभी कार्ड उठाता है जिन पर ए के कार्ड पर लिखी संख्या अर्थात 28 के Gunankhand लिखे हैं और उन्हें अपने निकट एक ढेर में रख देता है। डी, फिर खिलाड़ी बी मेज पर रखे कार्डों में से एक कार्ड उठाता है। अब मेज पर बचे कार्डों से ए वे सभी कार्ड उठाता है जिन पर बी के कार्ड की संख्या के Gunankhand लिखे हैं।
ई, यह खेल तब तक जारी रहता है जब तक कि सभी कार्ड न उठा लिए जाएँ। एफ, ए अपने पास रखे कार्डों पर लिखी संख्याओं को जोड़ता है और बी भी अपने पास रखे कार्डों पर लिखी संख्याओं को जोड़ता है। जिस खिलाड़ी का योग अधिक होगा उसे ही जीता हुआ माना जाएगा। कार्डों की संख्या को बढ़ाकर इस खेल को और अधिक रोचक बनाया जा सकता है। इस खेल को अपने मित्र के साथ खेलिए। क्या आप इस खेल को जीतने की कोई विधि ज्ञात कर सकते हैं? पृष्ठ इक्यावन। जब हम 20 बराबर चार गुणा पाँच लिखते हैं तो हम कहते हैं कि चार और पाँच संख्या 20 के Gunankhand यानी फैक्टर हैं। हम ये भी कहते हैं कि 20 संख्या चार और पाँच का Gunaj यानी मल्टीपल है। चार गुणा पाँच बराबर बीस, तो बीस हुआ Gunaj और चार और पाँच हुए Gunankhand. निरूपण 24 बराबर दो गुणा बारह ये दर्शाता है कि दो और बारह संख्या 24 के Gunankhand हैं तथा 24 संख्या दो और बारह का एक Gunaj है। हम कह सकते हैं कि एक संख्या अपने प्रत्येक Gunankhand का एक Gunaj होती है। प्रयास कीजिए। 45, 30 और 36 के संभावित Gunankhand ज्ञात कीजिए। आइए अब गुणनखंडों और गुणजों के बारे में कुछ रोचक तथ्यों को देखें। ए, लकड़ी या कागज की कुछ पट्टियाँ एकत्रित कीजिए जिनमें से प्रत्येक की लंबाई तीन मात्रक हो। बी, सिरे से सिरा मिलाकर इन्हें नीचे दी आकृति के अनुसार जोड़िए। ऊपरी पट्टी की लंबाई तीन बराबर एक गुणा तीन मात्रक है। इसके नीचे वाली पट्टी की लंबाई तीन जमा तीन बराबर छह मात्रक यानी यूनिट्स है। साथ ही छह बराबर दो गुणा तीन है। यहाँ ये चित्र दिया गया है। अगली पट्टी की लंबाई तीन जमा तीन जमा तीन बराबर नौ मात्रक है। साथ ही नौ बराबर तीन गुणा तीन है। इस प्रक्रिया को जारी रखते हुए हम अन्य लंबाइयों को निम्न प्रकार से व्यक्त कर सकते हैं। बारह बराबर चार गुणा तीन, पंद्रह बराबर पाँच गुणा तीन। हम कहते हैं कि संख्याएँ तीन, छह, नौ, बारह, पंद्रह संख्या तीन के Gunaj हैं। तीन के गुणजों की सूची को अठारह, इक्कीस, चौबीस इत्यादि के रूप में आगे बढ़ाया जा सकता है। इनमें से प्रत्येक Gunaj तीन से बड़ा या उसके बराबर है।
संख्या चार के Gunaj चार, आठ, बारह, सोलह, बीस, चौबीस इत्यादि हैं। यह सूची समाप्त नहीं होती है। इनमें से प्रत्येक Gunaj चार से बड़ा या उसके बराबर है। आइए देखें कि गुणनखंडों और गुणजों के बारे में हम क्या निष्कर्ष निकाल सकते हैं। एक, क्या कोई ऐसी संख्या है जो प्रत्येक संख्या के Gunankhand के रूप में आती है? हाँ, ये संख्या एक है। उदाहरणार्थ छह बराबर एक गुणा छह, अठारह बराबर एक गुणा अठारह इत्यादि। इसकी जांच कुछ और संख्याएं लेकर कीजिए। अतः हम कहते हैं कि एक प्रत्येक संख्या का एक Gunankhand होता है। पृष्ठ बावन। दो, क्या सात स्वयं का एक Gunankhand हो सकता है? हाँ, आप सात को सात गुणा एक के रूप में लिख सकते हैं। दस के बारे में आप क्या कह सकते हैं? पंद्रह के बारे में आप क्या सोचते हैं? आप देख सकते हैं कि प्रत्येक संख्या को आप इस रूप में लिख सकते हैं। हम कहते हैं कि प्रत्येक संख्या स्वयं अपना एक Gunankhand होती है। तीन, सोलह के Gunankhand क्या हैं? ये एक, दो, चार, आठ और सोलह हैं। इन गुणनखंडों में क्या आप कोई ऐसा Gunankhand ज्ञात कर सकते हैं जो सोलह को विभाजित न करता हो? बीस और छत्तीस के लिए भी उपरोक्त कथन की जांच करिए। आप पाएंगे कि एक संख्या का प्रत्येक Gunankhand उस संख्या का एक पूर्ण विभाजक होता है। चार, चौंतीस के Gunankhand क्या हैं? ये एक, दो, सत्रह और स्वयं चौंतीस हैं। इनमें सबसे बड़ा Gunankhand कौन सा है? ये चौंतीस है। अन्य Gunankhand एक, दो और सत्रह संख्या चौंतीस से छोटे हैं। चौसठ, इक्यासी और छप्पन के लिए भी इस कथन की जांच कीजिए। हम कहते हैं कि एक दी हुई संख्या का प्रत्येक Gunankhand उस संख्या से छोटा या उसके बराबर होता है। पांच, छिहत्तर के गुणनखंडों की संख्या पांच है। एक सौ छत्तीस के कितने Gunankhand हैं? छियानवे के कितने Gunankhand हैं?
आप पाएँगे कि आप इनमें से प्रत्येक संख्या के गुणनखंडों की संख्याओं को गिन सकते हैं। संख्याएँ दस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर, पच्चीस हज़ार छह सौ बयालीस इत्यादि जैसी बड़ी होने पर भी आप इन संख्याओं के गुणनखंडों को गिन सकते हैं। यद्यपि आपको इन संख्याओं को गुणनखंडित करने में कुछ कठिनाई अवश्य होगी। हम कह सकते हैं कि एक दी हुई संख्या के गुणनखंडों की संख्या परिमित यानी फाइनाइट होती है। छह, सात के Gunaj क्या हैं? स्पष्टतः ये सात, चौदह, इक्कीस, अट्ठाईस इत्यादि हैं। आप पाएँगे कि इनमें से प्रत्येक सात से बड़ा या उसके बराबर है। क्या यह प्रत्येक संख्या के गुणजों के लिए सत्य होगा? इसकी जाँच छह, नौ और दस के गुणजों को लेकर कीजिए। हम पाते हैं कि एक संख्या का प्रत्येक Gunaj उस संख्या से बड़ा या उसके बराबर होता है। सात, पाँच के Gunaj लिखिए। ये पाँच, दस, पंद्रह, बीस इत्यादि हैं। क्या आप सोचते हैं कि यह सूची कहीं समाप्त होगी? नहीं, यह सूची समाप्त न होने वाली है। इसकी जाँच छह, सात इत्यादि के गुणजों को लेकर भी कीजिए। हम प्राप्त करते हैं कि एक दी हुई संख्या के गुणजों की संख्या अपरिमित यानी इन्फिनिट है। आठ, क्या सात स्वयं का एक Gunaj है? हाँ, क्योंकि सात बराबर सात गुणा एक है। क्या यह अन्य संख्याओं के लिए भी सत्य है? तीन, बारह और सोलह के लिए इसकी जाँच कीजिए। आप पाएँगे कि प्रत्येक संख्या स्वयं का एक Gunaj है। पृष्ठ तिरपन। छह के सभी Gunankhand एक, दो, तीन और छह हैं। साथ ही एक जमा दो जमा तीन जमा छह बराबर बारह बराबर दो गुणा छह है। हम प्राप्त करते हैं कि छह के सभी गुणनखंडों का योग छह का दो गुना है। अट्ठाईस के सभी Gunankhand एक, दो, चार, सात, चौदह और अट्ठाईस हैं। इन्हें जोड़ने पर हम प्राप्त करते हैं कि एक जमा दो जमा चार जमा सात जमा चौदह जमा अट्ठाईस बराबर छप्पन बराबर दो गुणा अट्ठाईस है। अर्थात अट्ठाईस के सभी गुणनखंडों का योग संख्या अट्ठाईस का दो गुना है। वह संख्या जिसके सभी गुणनखंडों का योग उस संख्या का दोगुना हो, एक संपूर्ण संख्या यानी परफेक्ट नंबर कहलाती है। छह और अट्ठाईस पूर्ण संख्याएँ हैं।
क्या दस एक पूर्ण संख्या है? उदाहरण एक, अड़सठ के सभी गुणनखंडों को लिखिए। हल, हम देखते हैं कि अड़सठ बराबर एक गुणा अड़सठ, अड़सठ बराबर दो गुणा चौंतीस, अड़सठ बराबर चार गुणा सत्रह, अड़सठ बराबर सत्रह गुणा चार। यहाँ रुक जाइए क्योंकि चार और सत्रह पहले आ चुके हैं। इस प्रकार अड़सठ के सभी Gunankhand एक, दो, चार, सत्रह, चौंतीस और अड़सठ हैं। उदाहरण दो, छत्तीस के Gunankhand ज्ञात कीजिए। हल, छत्तीस बराबर एक गुणा छत्तीस, छत्तीस बराबर दो गुणा अठारह, छत्तीस बराबर तीन गुणा बारह, छत्तीस बराबर चार गुणा नौ, छत्तीस बराबर छह गुणा छह। यहाँ रुक जाइए क्योंकि दोनों Gunankhand छह समान हैं। इस प्रकार वांछित Gunankhand एक, दो, तीन, चार, छह, नौ, बारह, अठारह और छत्तीस हैं। उदाहरण तीन, छह के सभी प्रथम पाँच Gunaj लिखिए। हल, वांछित Gunaj छह गुणा एक बराबर छह, छह गुणा दो बराबर बारह, छह गुणा तीन बराबर अठारह, छह गुणा चार बराबर चौबीस और छह गुणा पाँच बराबर तीस, अर्थात छह, बारह, अठारह, चौबीस और तीस हैं। प्रश्नावली तीन दशमलव एक। एक, निम्नलिखित संख्याओं के सभी Gunankhand लिखिए। ए चौबीस, बी पंद्रह, सी इक्कीस, डी सत्ताईस, ई बारह, एफ बीस, जी अठारह, एच तेईस, आई छत्तीस। दो, निम्न संख्याओं के प्रथम पाँच Gunaj लिखिए। ए पाँच, बी आठ, सी नौ। पृष्ठ चौवन। तीन, स्तंभ एक की संख्याओं का स्तंभ दो के साथ मिलान कीजिए। स्तंभ एक, एक पैंतीस, दो पंद्रह, तीन सोलह, चार बीस, पाँच पच्चीस। स्तंभ दो, ए आठ का Gunaj, बी सात का Gunaj, सी सत्तर का Gunaj, डी तीस का Gunankhand, ई पचास का Gunankhand, एफ बीस का Gunankhand. चार, नौ के सभी Gunaj ज्ञात कीजिए जो सौ से कम हों।
अभी आप सुन रहे थे Kaksha-6 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। वाचन स्वर गौरव मारवा। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.